आने वाले दिनों में कोई आंदोलन होगा तो chirag paswaan साथ दिखेंगे क्या? chirag paswaan सड़कों पर साथ कब खड़े होंगे? सड़कों पर जब मार खाते हैं उस वक्त chirag paswaan रोकने कब आएंगे और उनकी आवाज़ कब बनेंगे?
देखिए, ये सरकार जो है ये लाठी और बंदूकों वाली सरकार है। bihar में आज के डेट में बिना घूस दिए हुए कोई काम नहीं हो रहा है।
कि chirag paswaan का मैं आज भी एक बयान सुन रहा था, वो खुल करके युवाओं के साथ खड़े दिखाई पड़ते हैं। वो शिक्षक अभ्यर्थियों की बात कर रहे हैं, दरोगा अभ्यर्थियों की बात कर रहे हैं, सड़क पर प्रदर्शन कर रहे छात्रों की बात कर रहे हैं। यह दुर्दशा bihar की नई नहीं है, बहुत पुरानी है। इतने दिनों तक चुप्पी थी, खास करके हम लोग जैसे चैनल ने आवाज़ उठाना शुरू किया है। हाल ही में अभी एक फरमान जारी किया गया आयोग के द्वारा, BSSC जो बहाली आयोग है वह फरमान जारी करता है कि छात्र लोग जो प्रदर्शन कर रहे हैं धरना नहीं दें, नहीं तो आपकी उम्मीदवारी भी रद्द कर देंगे। ऐसे मुद्दे पर chirag paswaan सड़कों पर साथ कब खड़े होंगे? सड़कों पर जब मार खाते हैं उस वक्त chirag paswaan रोकने कब आएंगे और उनकी आवाज़ कब बनेंगे?
देखिए, ये सरकार जो है ये लाठी और बंदूकों वाली सरकार है। यहाँ जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी बोलते हैं कि जीरो करप्शन है, तो bihar में आज के डेट में बिना घूस दिए हुए कोई काम नहीं हो रहा है। आए दिन आप देख रहे हैं कि बहुत सारे घूसखोर अफसर पकड़े जा रहे हैं इसी bihar सरकार के। तो माननीय मुख्यमंत्री जी का जो भ्रष्टाचार है ये उजागर हो रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए, अभ्यर्थी हैं वो दरोगा के हों, शिक्षक के हों या किसी भी वर्ग से आते हों, उनकी बात को सुना जाना चाहिए सरकार के द्वारा। और एक जो बैक डोर से जो अभ्यर्थियों को और घुसखोरी वाला जो सेटिंग वाला जो चीज़ है, इसको ख़त्म करना चाहिए।
सेटिंग वाला चीज।
माननीय मुख्यमंत्री जी देखिए थके हुए मुख्यमंत्री हैं। ये bihar के इतिहास में जो bihar में भ्रष्टाचार और अपराध अभी जो चरम पे है, इसकी एक आप सीमा आप नहीं समझ सकते हैं। जो मुख्यमंत्री अभी लास्ट समय में बाढ़ के अपने निरीक्षण कर रहे हों, तो bihar में तो बाढ़ की स्थिति बहुत पहले से है, जहां खाने के सामान की किल्लत है, दवाइयाँ नहीं मिल रही है, सड़क पे विद्यार्थी हैं जिन पे लाठियां भांजी जा रही हैं और लाठियां मारने के बाद उनको बात करने के लिए बुलाया जा रहा है। तो ये जो हिटलर शाही जो bihar सरकार की है, यह तो पिछले 16 साल से जारी है। हम लोग तो बराबर आदरणीय chirag paswaan जी, आपको अगर ध्यान होगा, दो हज़-, दो हज़ार बीस के bihar विधानसभा चुनाव के पहले हम लोग आदरणीय chirag paswaan जी ट्विटर के माध्यम से बराबर bihar सरकार के भ्रष्टाचार को उठाने का काम किए। और कौन ऐसा पार्टी है जो कि सत्ता के साथ ना रहता हो या ना रहना चाह रहा हो, लेकिन हम लोग तो संघर्ष के पथ पे अपने स्वतः bihar की जनता के लिए आए, नहीं तो हमको भी
आने वाले दिनों में कोई आंदोलन होगा तो chirag paswaan साथ दिखेंगे क्या?
तो खुल के बोल दिए हैं कि हम अब बिल्कुल उतरेंगे।
सड़कों पे उतरेंगे?
हम हम तो bihar अभी भी हम सड़क पे हैं, आशीर्वाद यात्रा के माध्यम से पूरे bihar में सड़क पे हैं। हम लोग तो हर एक विद्यार्थी के साथ खड़े हैं। यह जरूरी नहीं है कि हर मोमेंट में आदरणीय chirag paswaan जी ही खड़े रहेंगे, उनका यह प्रवक्ता भी खड़ा रहेगा। और मैं अभ्यर्थियों के विषय पे बराबर बोलता आया हूं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने खुलकर बोला है कि मैं अभ्यर्थियों के जायज मांगों के साथ खड़ा हूं। हम लोग लाठी खाने के लिए भी तैयार हैं, जरूरत पड़ेगा तो विधानसभा घेरने के लिए भी तैयार हैं। लेकिन देखिए, यह सरकार बहरी है, सुनने वाली नहीं है, इसको बदलना पड़ेगा। और बदलने के का मादा सिर्फ आदरणीय chirag paswaan जी में ही है। हम लोग जितना bihar सरकार का भी विरोध कर रहे हैं, उनकी नीतियों का विरोध कर रहे हैं, उतना कोई पार्टी विरोध नहीं कर रहा है। मैं यह दावे के साथ कह सकता हूं।